पहुंच हुए थे और वो घर उन्हें बहुत जादा क्यूट लगता है और वो नागा फूमी बोलता है कि तुम्हें यहां पर चुपके रहना चाहिए अगर तुम्हें किसी ने देख लिए तो में बहुत बड़ी पॉब्लम हो जाएगी पर उसके मॉम डैड बोलते यह कितन होते हैं तुम्हें स्टोरूम में रहने के कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हारे बदल में रहां गार जांगा पर फक्वाझनली अब लेड़ी एक Comme इने एकना और फूमुरा राज सबस्के बाहार नौ पर गढ़े झाहते हैं जिसको लोग होत揆 जाता है जिसके जिसके बैटके उनके सामने कुछ पैस से आगे करती है और बोलती है ये मेरे डैड ने बिजे थे तुम्हारी मदद के लिए तो ये सारे पैस लेके उन दोनों का तो रवाईय बदल जाता है और वो सारा का सारा अरो नागा फूमी लगाते थे किसमत तुम्हारी गलती होगी और दोनों को शॉपिंग पर चलना चाहिए तो ये सारी बाते सुनके नागा फूमी भी शॉपिंग पर चले आती है और सं बहुत जारी चीजों को देखके बहुत जादा एकसाइटेड हो जाती है कि ये चीजे क्या अंडर वाटर उसे इतनी जादा चीज़े देखने को नहीं इस दिन नागाफुमी के हम लग लड़की आ जाती है जो कि उसी की स्कुल की थी और वो बोलती है तुम्हें इन दोनों लड़कें को चेड़ने की क्या ज़ूरत है उन्हें जाने दो इस मौके का फाइदा उठा कि वो दोनों लड़कें बहां से भाग भी जाती है और वो लिगन हैं नागाफुमी को लगता है कि वह बचता नहीं है और वह दोनों पर अटएक करनी वाले तरहीं उपर से उन्हें नों लड़कें जाटकी गजाता बच्पन से तुम मेरे साथ यही करती आ रही हो बंगे तुम लेती हो बचाना मुझे पड़ता है यह तुम क्या करती रहती हो तो नागा फूमी बोलता है चलो ठीके इस बार तो मैं तुम्हें महाफ करता हूं तभी वहां पर सन आ जाती है जो कि अपने आपको सुका के एक य जलाना है और यह असी अरकते देखके नागा फूमी वहां पर तोड़ा शर्मेंदा हो जाता है अपसन और उसकी फ्रेंड के बीच में जाने कि पिच में दोस्ती हो जाती है जो कि उन्हें बताते कि मेरे को बचमन से पोलीस आपीसर बना है क्योंकि मेरे ड़र और यह सारी कि आपक पर बार फिर अटाइक होता है और फाइनली अब उनके स्कूल जाने का टाइम भी आजाता है और रोड़ी किलह उसके ओपर अटैक करने ही वाली थी पर ना almond के से उसके अगज़ाता है अब सब लोग को स्कूल में जाने के लिए टायार और यहां पर सन ने भी नागाफूमी की स्कूल में एडिमिशन ले लिया था और वो दोनों बहुत जादा ही एक्साइटेट थे अब हम लोग समझ सकते हैं सामने जो लड़का देख रहे हो वो नागाफूमी का भश्चपन का दोस्त है जो कि एक कैट की तरक क्यों दिख रहे हैं तो हम इसे कैट बोई बोलेंगे अब कैट बोई जैसे इस सन को दिखता है तो वो उसके प्यार में पागल हो जाता है पर सन किते हैं तो नागाफूमी समझ जाता है और कोई नहीं सन के डेड़ है जिसको देखके वो बहुत जादा शौक हो जाता है आज से ही मैं तुम्हें पढ़ानी वाले बच्चों और वो सन को इंट्रड़क्शन भी करवाते हैं सबके समने अब हम लोग समझ सकते हैं कि नागा नागाफूमी भी अपना इंट्रड़क्शन देने जाता है और वो बोलता है कि सन तो मेरे साथ ही बैठने वाली है तो वो उस पे बहुत जादा चिलाते है इसलिए नागाफूमी भी तोड़ा बहुत जादा गुस्सा हो जाता है इसलिए वो सुलता है कि उसे अपने दोस् बाग जाता है भाई अब मादर भी लाइन वानने लगए उस पर तो नागा फूमी यहां से भागते बागते देखता है कि पीटी टीचर वो तो और कोई नहीं उसके बाड़ी कार्ट होते तब ही उसके उपर वो शाग भी अटाय कर जाती जो कि और कोई नहीं उनका ही स्कूल में एक टीचर बनके आया होता है भाई अब नागा फूमी की लाइफ तो अल्रड़ी जंड हो रखी है क्योंकि उसके पीछे इतने सारे लोग बड़े हैं और जैस वहाँ पे सन आ जाती नागा फूमी लगता है कि सन उसकी तरफदारी करेगी पना ही वो तो बोलती आप लो जिसकी वजह सही सन तुमारे साथ रह सकती है तो यह सारी बाते सुनके तो वह बहुत ही जादा एकसाटेड हो जाता है और बोलता है कि हाँ मैं सबको सावित कर दूंगा कि मैं मर दूँ वह सबसे पहले अपने दोस्त के तामने यसी अरकते करने की ट्राइग गरता है पर ज जाते हैं अब यहां पर नागा फूमी और वह कैट बॉई दोना ही गर्ल वाश मतलब चेंजिंग रूम में जाकने लग जाते हैं और वहीं से वही पीटी टीचर या वह शाक वाला बंदा उसे देख लेता है जिसके बाद अब नागा फूमी के पास दो रासे है या तो वह को शाक से मार खाले या दूसरा रास्ता वह चेंजंग रूम से होता हुआ बाहर भाग जाए तो वह दूसरा रासे अपना के चेंजंग रूम से भागने लगता है जिसके वज़ा से उसकी चान तो बज़ाती इस शाम को, सन उसके पास आके बोलती है, मुझे नहीं पता कि तुमने ये सब क्यों किया, पर शायद तुमारे पास इसका कोई रीजन रहा होगा, तो नाकाफूमी समझाता है कि सन उसके ओपर कितना जादा बिलीव करती है, तब ह कि हम लोग नाकाफूमी के बच्चिपपन का फ्लेश बैक्शन देखती है, जहां पर वही अपने दोस्त के साथ बहुत ही ज़्यादा गेम्स खेलता था, इसका अगला पार्ट हम लोग जल्दी लाएंगे झाल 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 झाल